परिचय चात्रों, आज हम कार्बनिक रसायन के बारे में पढ़ेंगे सर, कार्बनिक रसायन क्या है? कार्बनिक रसायन रसायन शास्त्र की एक शाखा है, जिसके अंतरगत कार्बन और हाइड्रोजन युक्त योगिकों का अध्यन किया जाता है सर, कार्बन कार्बन परमानु कैसे जुड़े होते हैं? इस अध्याय में आप कार्बनिक रसायन और कुछ आधार भूत सिधानतों के बारे में पढ़ेंगे। कार्बनिक योगिको को पूर्ण, संगनित और आबंध रेखा सनरचनातमक सूत्रों के द्वारा निरूपित करना। 3D यानि 3V मी सूत्र में कार्बनिक योगिकों का निरूपण करना कार्बनिक योगिकों को वर्गिक रित करना कार्बनिक योगिकों की नामकरण पद्यती का वर्णन करना कार्बन की चतुर संयोजक्ता कार्बनिक योगिकों की आकर्तियां कार्बनिक रासायन, हाइड्रोकार्बन और उसके व्युत्पन्न माने जाने वाले अन्योगिकों का अध्यन है कुछ कार्बनिक यौगिकों में कार्बन और हाइड्रोजन के अलावा नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, सल्फर, पॉस्फोरस, हेलोजन आधी तत्व भी मौजूद हो सकते हैं कार्बन यौगिकों की आकृतिया एक कार्बन पर्माणू के ब्रह्मात्म कोश में चार इलेक्ट्रोन होते हैं अतह अपने अश्टक को पूर्ण करने के लिए इसे चार और इलेक्ट्रोनों की आवशक्ता होती है कारबन परमाणू अपने अश्टक को पूर्ण करने के लिए केवल अपने संयोजी इलेक्ट्रोनों को अन्य परमाणूं के साथ सहभाजित कर सकता है जिसके परिणाम स्वरूप कार्बन पर्माणू अपने संयोजी इलेक्ट्रॉनों को अन पर्माणूं के साथ सहभाजित कर चार सह संयोजक बंधों का निर्माण करता है। इसे कार्बन की चतुर संयोजकता कहते हैं। उधारण, मिथेन, एथीन, एथाइन। कार्बन संकरण में सहभागी हो सकता है और SP, SP2, SP3 संकर कक्षकों का निर्माण कर सकता है। संकरण किसी कार्बनिक योगिक की आबंध लंबाई तथा आबंध एंथाल्पी को प्रभावित करता है। SP संकरित कक्षक में एस गुण अधिक होने के कारण यह नाभिक के समीप होता है और SP3 कक्षक से अधिक सामर्थवान आबंध का निर्माण करता है। SP2 संकरित कक्षक, SP और SP3 संकरित कक्षक के मध्यवर्ती होता है। पायाबंधों के कुछ विशिष्ट अभिलक्षण पायाबंध दो निकटवर्ती परमाणूओं के पी कक्षकों के पार्श्व अतिव्यापन से निर्मित होता है। पी कक्षक एक दूसरे के समनांतर और अडू के तल के लंबवत होने चाहिए। पायाबंध कार्बन-कार्बन द्वी आबंध के चारो और घूर्णन प्रतिबंधित कर देता है। पायाबंध बहु आबंध युक्त योग्यकों में इलेक्ट्रॉन आवेश अभ्र उपलब्ध कराता है। कार्बनिक योग्यकों का सनरचनात्मक निरूपन पूर्ण संगनित तथा आबंध रेखा संरचनात्मक सूत्र कार्बनिक योगिकों के संरचना को लुईस या बिंदु संरचना, लगु संरचना तथा आबंध रेखा संरचना के द्वारा निरूपित किया जा सकता है लिविस या बिंदू सनरचना को रिण में प्रदर्शित कर संशिप्त किया जा सकता है एक लगूरेखा एकल आबंध को निरूपित करती है उधारण प्रोपेन द्वी लगूरेखा द्वी आबंध को निरूपित करती है उधारण प्रोपीन त्री लगूरेखा त्री आबंध को निरूपित करती है उधारण, प्रोपाइन ऐसे सन्रचनात्मक निरूपणों को पून सन्रचनात्मक सूत्र कहा जाता है कार्बनिक योगिकों का सन्रचनात्मक निरूपण संगनित सन्रचनात्मक सूत्र में प्रतेक कार्बन परमाड़ू को प्रिथक प्रिथक एक के बाद लिखा जाता है उन कार्बन परमाड़ूं से जुड़े समान समू को कोश्ठक में लिखकर संख्या को पादांक में प्रदर्शित करते हैं उधारण, पूर्ण सनरचनात मक्सूत्र, इसके संगनित सूत्र को निम्न प्रकार से लिखा जा सकता है, आबंध रेखा सनरचना है, इसमें कार्बन और हाइड्रोजन परमाणू नहीं दर्शाय जाते, केवल कार्बन कार्बन परमाणूं के बीच के आबंध को तेड़ी रेखाओं के द्वारा दर्शाय जाता है, कार्बन और हाइड्रोजन के हतिरिक्त परमाणूं को सनरचना में दर्शाय जाता है, और सिरे मिथेल समू को इंगित करते हैं, उधारण, ब्यूटिल क्लोराइड, प्रोपीन, साइक्लोहेक्जीन, डायेथिल एथर, डायमेथिल कार्बनिक योगिकों का त्रिविमी निरूपड कागज पर कार्बनिक योगिकों के त्रिवीमी सनरचनाओं को ठोस और डैश वेज सूतर के उपयोक के द्वारा नुरूपित किया जाता है ठोस वेज उस आबंध को दर्शाता है जो कागज के तल से दर्शक की ओर प्रक्शेपी है डैश्वेज दर्शक से दूर जाने वाले आबंध को दर्शाता है कागच के तल में स्थित आबंध को साधारण रेखा के द्वारा प्रदर्शित किया जा सकता है उधारण, मेथेन कारबनिक योगिकों का वर्गी करण कारबनिक योगिकों को अचक्रिय, अत्वा, विवरित, शंकला योगिक और चक्रिय या बंदर शंकला या वले योगिक में वर्गे करित किया जा सकता है चक्रिय योगिकों को आगे सम्चक्रिय या कार्बो साइकलिक योगिक और विशम चक्रिय योगिक में विभाजित किया जा सकता है सम्चक्रिय को आगे एलिसाइकलिक और एरोमाटिक योगिकों में विभाजित किया जा सकता है यह aromatic योगिकों को आगे benzinaid और e-benzinoid योगिकों में विभक्त किया जा सकता है अचक्रिय या विवरित शिंकला योगिक अचक्रिय योगिक विवरित शिंकला योगिक होते हैं और यह aliphatic योगिक भी कहलाते हैं एलिसाइकलिक या बंद श्रिंखला या वले योगिक एलिसाइकलिक वे कार्बनिक योगिक होते हैं जिसमें तीन या अधिक कार्बन परमाणू आपस में जुड़कर वले का निर्माण करते हैं एरोमेटिक योगिक एरोमेटिक योगिक वे कार्बनिक योगिक हैं टॉलीन, आयोडीन, बाइफैनिल, एंथ्रिसीन, पिनांथ्रेरीन, इत्यादी बेंजिनाइड एरोमेटिक योगिक हैं, ट्रॉपुलीन आदी एबेंजिनाइड योगिक हैं, विशम चक्रिय एरोमेटिक योगिक विशम चक्रिय योगिक एक कार्बनिक योगिक है, जिसमें एक या अधिक कार्बन परमाणू, किसी अन्य कार्बन के अतिरिक्त, विशम परमाणू से विस्थापित कर दिया जाता है. विशम परमाणू, नाइट्रोजन, आक्सीजिन और सलफर है. क्रियात्मक समु या प्रकार्यात्मक समु यह किसी कार्बनिक योगिक में विश्ष्ष्ट प्रकार से जुड़ा पर्माणू या पर्माणूओं का समु जो उस कार्बनिक योगिक की रासाइनिक अभी क्रियाओं के लिए उत्तरदाई होता है सजातिय श्रेणिया नामांकन कार्बनिक योगिकों को नाम देने की एक सूव्यवस्थित प्रणाली है। नाम दिया गया था क्योंकि इसे लकड़ी के आस्वन से प्राप्थ किया गया था। कार्बनिक योगिकों के ये नाम, रूढ नाम या सामान ये नाम कहलाते हैं। नामकरण की IUPAC पद्धती International Union of Pure and Applied Chemistry को छोटे रूप में IUPAC लिखा जाता है। इस पद्धती का उप्योग करके हम किसी कार्बनिक योगिक को एक व्यवस्थित नाम दे सकते हैं। इसी कार्बनिक योगिक का व्यवस्थित नाम मूल शंकला, क्रियात्मक समूह और शाखा शंकला की पहचान करके व्युत्पन किया जा सकता है। मूल नाम में हम उप्युक्त पूर्वलग्न, अनुलग्न को भी संयुक्त करके वास्तविक योगिक का नाम प्राप्त कर सकते हैं। इसमें चोटी कारबन शिंखलाएं जनक शिंखला के कारबन परमाणूं से जुड़ी रहती हैं। ये चोटी कारबन शिंखलाएं यानि शाखाएं एलकिल समुह कहलाती हैं। शाखित शिंखला युक्त हाइड्रोकारबन का नाम देने के लिए जनक शिंखला के कारबन परमाणूं से जुड़े एलकिल समुह का नाम पुर्व लगने के रूप में जनक एलकेन के नाम के साथ संयुक्त कर दिया जाता है। संत्रिप्त हाइड्रोकारबन के कारबन से एक हाइड्रोजन परमाणूं हटाने पर एलकिल समुह प्राप्त होता है। एलकिल समुह का नाम प्राप्त करने के लिए N को L के द्वारा विस्थापित करते हैं। एलकिल समूह के लिए कुछ संशिप्त नाम लिखे जाते हैं, जैसे मेथिल के लिए M-E, एथिल के लिए E-T. एलकिल समूह की शाकित शंकला संरचना भी हो सकती है. आइसोप्रोपिल, टर्ट ब्यूटिल. शाकित शंकला युक्त एलकेनो का नाम करण. नाम करण के नियम निम्निलिखित हैं. सर्वप्रथम, हम यौगिक में दीरगतम कार्बन शंकला का चैन करते हैं. जनक शंकला के कार्बन परमाणू का अंकन किया जाता है, जिससे जनक एलकेन से जुड़े कार्बन परमाणू को पहचानने में मदद मिलती है. क्रामांकन उस छोर से प्रारंभ करते हैं, जिससे शाखित कार्बन परमाणू को लगुतम संभावित अंक मिल सके. अतह, दी हुई कार्बन शंकला में क्रामांकन बाई ओर से दाई ओर होना चाहिए. इसके उपरांथ मूल एलकेन के नाम में एलकेल समोह के नाम पूर्वलगन के रूप में संयुक्त करते हैं. अतह, दिये गए कार्बनिक योगिक का नाम तीन एथिल, एक मेथिल हेप्टेन होगा. शाखित श्रिंखला एलकेनों का नाम करण। यदि प्रतिस्थापी समोह समान हो, तो उनकी संख्याओं के मध्य अल्प विराम लगाया जाता है और पूर्वलगन का उप्योग किया जाता है. जैसे दो के लिए डाई, तीन के लिए ट्राई, चार के लिए टेट्रा, पाच के लिए पेंटा, छे के लिए हेग्जा, साथ के लिए हेप्टा, आठ के लिए औक्टा, नौ के लिए नौन, और दस के लिए देको. उधारण दो तीन डाइमेथिल हेप्टेन यदि दो प्रतिस्थापी समुह दोनों छोरों से समान स्थिती पराते हैं तो निमनितम संख्या उस कार्बन को दी जाती है जो अंग्रेजी वर्ण माला क्रम में पहले आता है उधारण दो एथिल, पाँच मेथिल हेगजेन कुछ सामान आईउपीएसी नाम निमनिलिखित है सामान नाम आईसो प्रोपिल है इसका आईउपीएसी नाम एक मेथिल, एथिल और इसकी संदचना है सामान्य नाम Secbutyl, इसका IUPAC नाम 1-Methyl-Propyl और इसकी सनरचना है सामान्य नाम Isobutyl है, इसका IUPAC नाम 2-Methyl-Propyl है और इसकी सनरचना है सामान्य नाम Tertbutyl है, इसका IUPAC नाम 1-1-Dimethyl-Ethyl है और इसकी सनरचना है सामान्य नाम नियोपेंटिल इसका आईउपीएसी नाम दो-दो डाइमेथिल प्रोपिल है और इसकी सन्रचना है शाखित शंकला वाले एलकेनों का नामकरण बहु प्रतिस्थापी समुह वाले योगिकों के नामकरण में निमनलिखित नियमों को ध्यान में रखना आवश्चक है यदि कारबन की समान संख्या वाली दो शंकलाएं हैं तो ज्यादा शाखा शंकला वाली शंकला को चुना जाता है श्रिंखला का अंकन उस छोर से प्रारंभ किया जाता है जिस ओर से प्रतिस्थापी को निम्नतम अंक प्राप्थ हो उधारण दिये हुए योगिक का IUPAC नाम 4-2-2-Dimethyl-Propyl चक्रिय योगिक एकल आबंध वाले समचक्रिय योगिकों का नाम संबंधित, विवरित, शंकला, एलकेन के नाम में साइकलो पूर्वलगन लगा कर प्राप्थ करते हैं उधारण साइकलो ब्यूटेन साइकलो पेंटेन साइकलो हेक्जेन क्रियात्मक समुह वाले कार्बनिक योगिकों का नाम करण क्रियात्मक समुह इसी कार्बनिक योगिक की रासाइनिक अभी क्रियाशीलता की प्रवित्ती को परिभाशित करता है बहु क्रियात्मक समुहों वाले योगिकों में एक क्रियात्मक समुहों को मुख्य क्रियात्मक समुहों मान लिया जाता है उचित पूर्वलगनों का उपयोग करते हुए और बाकी बचे हुए क्रियात्मक समूहों को प्रतिस्थापी मान उस योगिकों को नाम दिया जाता है कुछ क्रियात्मक समूहों की तालिका निमनलिखित है प्रातमिक्ता के आधार पर प्रियात्मक समुहों का घटता हुआ क्रम निमनलिखित है कार्बॉक्जलिक अमल, एसिट, एनाइड्राइड, एस्टर, एसिट क्लोराइड, एमाइड, नैट्राइल, एल्डिहाइड, कीतोन, एलकोहौल, एमीन, अलकेन, अलकीन, इलकाइन, हेलो, नाइट्रो, अलकॉघ्जी, एलकेल उदारण हम निम्नलिखित कार्बनिक योगिकों के IUPAC नाम लिखेंगे यहां मूलशब्द भ्यूट है और अनुलग्न एन है यहां दो क्रियात्मक समू है किटोन और एलकोहॉल एलकोहॉल समूह की अपेक्षा किटोन समूह को उच प्रात्मिक्ता प्राप्त है अतह द्वितियक अनुलग्न ओन होगा पुर्वलग्न मेथिल और हाइड्रॉक्सिल होगे अतह नाम होगा तीन हाइड्रॉक्जी, तीन मेथिल ब्यूटेन, दो ओन प्रतिस्थापी बेंजीन व्यत्पन्नों की नाम करण पद्यती प्रतिस्थापी समुह का नाम पुर्वलग्न के रूप में बेंजीन शब्द से पूर्व लिखते है उधारण ब्रोमो बेंजीन, टर्ट ब्यूटिल बेंजीन, नाइट्रो बेंजीन यदि एक से अधिक प्रतिस्थापी समुह बेंजीन वले से जुड़े हुए हैं तो बेंजीन व्युत्पन्न में प्रतिस्थापी समुहों की स्थितियां संख्या में दर्शाई जाती हैं वले के कार्बन परमाड़ों का क्रमांकन इस तरह से किया जाता है कि प्रतिस्थापी समुहूँ वाली स्थितियों को न्यूनितम संख्या मिल सके उदाहरण 1-2-Dynitrobenzine 1-3-Trinitrobenzine 1-4-Dynitrobenzine रूर पद्दिती में और्थ्रो-O, मेटा-M, पेरा-P, पुर्वलगनों को संबंदित स्थितियों क्रमशह 1-2-1-3 और एक-4 को दर्शाने के उप्योग में लाया जाता है उदाहरण और्थ्रो-Dynitrobenzine मेटा-Dynitrobenzine पेरा-Dynitrobenzine बेंजीन व्योथपन्नों की नामकरण पद्दिती और्थ्री, मेटा और पेरा-P, पुर्वलगनों को दो से अधिक प्रतिस्थापी वाले बेंजीन वले के लिए उप्योग में नहीं लाया जाता है और योगिकों का नामकरण प्रतिस्थापियों की शितियों को बेंजीन वले में निम्नितम संख्या प्रदान करके किया जाता है मूल योगिक के प्रतिस्थापी की स्थिती को संख्या एक दे कर इस प्रकार क्रमांकन किया जाता है कि अन प्रतिस्थापियों को निम्नितम संख्या मिले प्रतिस्थापियों के नाम अंगरेजी वर्ण माला क्रम में लिखे जाते है उधारण हम फ्लोरीन को संख्या क्रम एक देते हैं जिससे नाइट्रो को दो और एथिल को चार क्रमांग प्राप्त होता है इस योगिक को अंग्रेजी वर्ण माला क्रम में लिखा जा सकता है चार एथिल, एक फ्लोरो, दो नाइट्रो बेंजीन जब बेंजीन, वलय और क्रियात्मक समूह एलकेन से जुड़े रहते हैं तब बेंजीन, वलय को प्रतिस्थापी माना जाता है फैनिल, नाम, C6, H5 को दर्शाने के लिए उप्योग में लाया जाता है क्या आप जानते हैं? मेसेंजर अंतरिक्ष यान ने बुध ग्रह पर न सिर्फ जल और बर्फ के अस्तित्व का खुलासा किया और साक्ष प्रस्तुत किये बलकि कई जगहों पर यह बर्फ 10 सेंटिमीटर मोटी कालिक जैसे कार्बनिक पदार्थ की परत से ढकी हुई प्रतीत होती है सारांश आईए, हमने जो कुछ सीखा है उसे संशेप में दोहराए कार्बनिक रसायन, हाइड्रो कार्बन और उसके व्योत्पन माने जाने वाले अन्य योगिकों का अध्यन है कार्बन एक चतुर संयोजी योगिक है पायाबंध दो निकटवर्ती परमाणूओं के पी कक्षकों के पार्ष्व अतिव्यापन से निर्मित होता है कार्बनिक योगिकों को पूर्ण, संगनित और आबंध द्वी रेखा संदर्चनात्मक सूत्र के द्वारा प्रदर्शित किया जा सकता है त्रिवी में, यानि 3D निरुपण में ठोस वेज उस आबंध को दर्शाता है जो कागस के तल से दर्शक की और प्रक्षेपी है और डैश वेज दर्शक के दूर आबंध को दर्शाता है अचक्रिय योगिक विवरित शेंखला संरचना है जबकि एलिसाइकलिक वेकार्बनिक योगिक है जो आपस में एक वले में जुड़े रहते है क्रियात्मक समूह किसी योगिक में उपस्थित परमाड़ूं का ऐसा विशिष्ट समूह है जो इस योगिक की रासाइनिक अभिक्रिया के लिए जिम्मेदार होता है कार्बनिक योगिकों का नाम नामकरण पद्दिती के अनुसार दिया जाता है रूड़ पद्दिती में और्थ्रो ओ, मेटा एम, पेरापी, पुरवलगनों को बेंजीन वले की सम्बंधित थितियों क्रमशह, एक दो, एक तीन और एक चार को दर्शाने के लिए उप्योग में लाया जाता है